Hey guys, this is Anshu and you are watching topic knowledge. देखिए हमारे पास क्वेश्चन है sec x into d y by d x बराबर वाई प्लस साइन एक्स। ठीक, इसको हमें सॉल्व करना है और कैसे करना है, लीनियर डिफरेंशियल इक्वेशन के द्वारा। अब ये इक्वेशन कैसे होता है, कैसे इस विधि से हम सॉल्व करते हैं, चलिए मैं आपको बता देता हूँ। सबसे पहले देखिए लीनियर इक्वेशन विधि द्वारा आपको सवाल लगाने के लिए सिर्फ तीन मेथड अपनाने होंगे। ठीक, तो कौन से तीन मेथड, देखिए सबसे पहले आपको जैसे कि मान लिया यहाँ पर ऐसे दिया हुआ है समीकरण आपका, ठीक, d y by d x और प्लस में मान लिया पी वाई है बराबर में क्यू है। ठीक, तो देखिए सबसे पहले यहाँ पर आपको वाई का जो गुणांक होगा वो आपका पी हो जाएगा, यानी पी का मान निकाल लेना है, और ई इस तरफ जितना होगा वो आपका क्यू हो जाएगा। तो यहाँ पर सबसे पहले आपको समीकरण से पी और क्यू का मान निकाल लेना है। उसके बाद देखिए क्या हो जाएगा, उसके बाद आप निकाल लीजिए इंटीग्रल फैक्टर यानी I F. तो I F कैसे निकलेगा, देखिए सबसे पहले ई लिखिए, ई का पावर, उसके बाद यहाँ पर सबसे पहले इंटीग्रल यानी समाकलन का चिन्ह लगाइए, पी लिखिए, उसके बाद डी एक्स हो जाएगा। ठीक, तो देखिए इसका मान निकाल लीजिएगा, अभी हम आपको बता रहे हैं सवाल तो समझ में आपको आ जाएगा। ठीक, उसके बाद दूसरे तीसरे स्टेप में आपको क्या करना है, तीसरे स्टेप में सिर्फ आपको y गुणे I F हो जाता है, उसके बाद समाकलन का चिन्ह लगाइए, ई की पावर, उसके बाद देखिए यहाँ पर देखिए इसके स्थान पर लिखने के बजाय यहाँ पर I F लिख दीजिए, तो ये हो जाएगा I F गुणे क्यू, यानी जो I F होगा उसको यहाँ पर लिखिए, गुणे में क्यू लिखिए और पूरे का समाकलन कर दीजिए। तो देखिए इस तरह से आपको तीन मेथड सिर्फ करना है, आपका सवाल आ जाएगा। चलिए मैं आपको ये सवाल समझा देता हूँ। सबसे पहले देखिए d y by d x plus p x बराबर क्यू, इस तरह से बनाने के लिए सबसे पहले हम इसको सेक एक्स को इधर से गायब करेंगे। अब गायब करने के लिए सबसे पहले हम क्या करेंगे, सेक एक्स से भाग देंगे। जब सेक एक्स से भाग देंगे तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, d y by d x. देखिए सेक एक्स से जब भाग करेंगे दोनों पक्षों में तो यहाँ पर देखिए सेक से सेक कट जाएगा, तो यहाँ पर d y by d x सिर्फ इतना बचेगा और इधर क्या हो जाएगा, बराबर में हो जाएगा वाई बटा, क्योंकि भाग कर रहे हैं तो नीचे हो जाएगा सेक एक्स। ठीक, प्लस में ये क्या हो जाएगा, साइन एक्स बटे में क्या हो जाएगा, सेक एक्स हो जाएगा। ठीक, अब देखिए इसको और सिंप्लीफाई करेंगे तो देखिए सबसे पहले इसको इधर कर दीजिए, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, यहाँ पर हो जाएगा d y by d x minus में एक बटा सेक यक्स हो जाएगा इंटू में वाई। ठीक, तो देखिए यही रूप है, सिर्फ हम यहाँ पर वाई को इंटू में लिख दिए और यहाँ पर एक लिख दिए। ठीक, देखिए वही रूप है ये। ठीक, उसके बाद बराबर में यहाँ पर क्या हो जाएगा, साइन यक्स हो जाएगा इंटू में कॉस यक्स हो जाएगा। अब देखिए कॉस एक्स कैसे हो जाएगा, देखिए सेक एक्स को अगर हम लोग यहाँ पर ऐसे करेंगे, यानी साइन एक्स सेक एक्स के स्थान पर लिख सकते हैं एक बटा कॉस एक्स, तो कॉस एक्स पलट जाएगा, ऊपर हो जाएगा, ठीक। तो वही है ये यहाँ पर, ठीक। तो अब देखिए यहाँ पर क्या करना है, अब देखिए यहाँ पर सिर्फ आपको p का मान निकालना है। तो p का मान मैंने बताया था कि y का जो गुणांक होगा चिन्ह सुधा लेना है, तो माइनस लिखा तो माइनस लिखिए, तो यानी कि देखिए इतनी इसका गुणांक क्या है, एक बटा सेक यक्स हो जाएगा, ठीक। क्यू आपका कितना हो जाएगा, ये पूरा क्यू आपका हो जाएगा, ठीक। तो बराबर किस पार जितना होता है वो पूरा क्यू होता है, ठीक। तो यहाँ पर साइन एक्स हो जाएगा इंटू कॉस एक्स हो जाएगा, ठीक। तो ये आपका क्यू हो जाएगा। अब देखिए इसके बाद I F निकालिए, यानी इंटीग्रल फैक्टर निकालेंगे। तो इंटीग्रल फैक्टर क्या होता है, ई की पावर पी एक्स हो जाएगा, ठीक। तो देखिए पी के स्थान पर हम इसको लिख देंगे, ठीक। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, तो यहाँ पर हो जाएगा ई का पावर माइनस लिखा है तो माइनस आगे लिखा दीजिए, यहाँ पर समाकलन का चिन्ह लगाइए, एक बटा सेक यक्स डी एक्स हो जाएगा, ठीक। जब इसको सॉल्व करेंगे तो देखिए यहाँ पर क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा ई की पावर, देखिए यहाँ पर सेक एक्स के जगह जब एक बट्टा कॉस एक्स रखेंगे तो कॉस एक्स ऊपर हो जाएगा, तो ये हो जाएगा कॉस एक्स डी एक्स, ठीक। तो देखिए यहाँ पर माइनस लगाइए और कॉस एक्स का समाकलन क्या होता है, साइन एक्स होता है, तो ये हो जाएगा साइन एक्स हो जाएगा, ठीक। तो यानी इंटीग्रल फैक्टर आपको कितना आया, ई की पावर माइनस साइन एक्स। अब इसके बाद आपके पास क्या होता है, y गुणे I F यानी इंटीग्रल फैक्टर बराबर क्या लिखना होता है, समाकलन का चिन्ह लगाइए, I F गुणे क्यू, उसके बाद समाकलन पूरे का, ठीक। तो देखिए y हो जाएगा, I F के स्थान पर क्या आया है, e की पावर माइनस साइन एक्स आया है, बराबर में क्या हो जाएगा, बराबर में I F के स्थान में फिर लिखिए तो e की पावर माइनस साइन एक्स हो जाएगा। उसके बाद इंटू में, अब इसके बाद देखिए क्यू है, तो क्यू के स्थान पर देखिए यहाँ पर क्या है, sine x into cos x, तो यहाँ पर लिखेंगे साइन एक्स इंटू में कॉस एक्स, ठीक। तो I F के स्थान पर इतना लिखा, क्यू के स्थान पर इतना लिखा, उसके बाद पूरे का समाकलन कर देना है, ठीक। अब देखिए इसका समाकलन करने के लिए यहाँ पर सबसे पहले साइन एक्स के स्थान पर आप मान लीजिए, यहाँ पर लिखिए लेट का मतलब होता है माना कि साइन एक्स, साइन एक्स बराबर टी मान लीजिए। जब साइन एक्स बराबर टी मान लेंगे तो इसका देखिए दोनों तरफ क्या करें, अवकलन कर देंगे। जब अवकलन करेंगे तो साइन एक्स का अवकलन क्या होता है, कॉस एक्स होता है, ठीक। उसके बाद डी एक्स हो जाएगा, बराबर में क्या हो जाएगा, डी टी हो जाएगा, ठीक। तो इस तरह से आप इसको अवकलन कर दीजिए। तो अब देखिए जहां पर कॉस एक्स डी एक्स हो उसके स्थान पर हमको क्या लिखना है, डी टी लिखना है, यानी कॉस एक्स डी एक्स, इसके स्थान पर हमें क्या लिखना है, डी टी लिखना है, और साइन जहां पर लिखा हो उसके स्थान पर टी लिखना है। तो ये पूरा क्या हो जाएगा,
Press the bell icon on the YouTube app and never miss another update.
तो देखिए यहाँ पर क्या हो जाएगा, y उसके बाद e की पावर माइनस साइन एक्स, इधर कुछ नहीं करना है, इस इधर जिस तरह से लिखा हो उसे लिखा रहने दीजिए, ठीक। इधर क्या हो जाएगा, सिर्फ आपको इधर चेंज करना है। तो इधर क्या हो जाएगा, साइन एक्स जहाँ पर हो उसके स्थान पर टी लिखना है, उसके बाद साइन एक्स फिर यहाँ पर टी लिखिए, इसके स्थान पर डी टी हो जाएगा तो डी टी हो जाएगा, ठीक। अब इसके बाद देखिए, अब इसके बाद इसका समाकलन कर दीजिए। तो यहाँ पर देखिए इसको फर्स्ट मान लीजिए, इसको सेकंड मान लीजिए, यहाँ पर खंडसा समाकलन लगा दीजिए। तो देखिए यहाँ पर इसको इसी तरह से लिखा रहने दो, ठीक। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, खंडसा समाकलन में क्या होता है, सबसे पहले फर्स्ट का नहीं आपको करना होता है, कुछ नहीं करना होता है, ठीक। और जो सेकंड होता है यानी दूसरा जो होता है उसको आपको समाकलन करना है। तो समाकलन ई की पावर टी का होता है, ई की पावर टी ही, ठीक। और यहाँ पर जो माइनस है जब दोबारा करेंगे तो ये माइनस आगे लग जाएगा, ठीक। उसके बाद माइनस लगाइए, उसके बाद समाकलन का चिन्ह लगाइए, उसके बाद देखिए फर्स्ट का आपका अवकलन करना है तो टी का अवकलन करेंगे तो देखिए एक हो जाएगा। उसके बाद ई की पावर टी का समाकलन करना है यानी सेकंड का समाकलन करना है, तो सेकंड का समाकलन करेंगे तो ये हो जाएगा। अब देखिए ये दोबारा जब समाकलन इसका करेंगे तो यानी कि इसका समाकलन करेंगे तो यहाँ पर एक हो जाएगा यानी माइनस एक हो जाएगा, तो ये हो जाएगा माइनस माइनस प्लस, ठीक। और यहाँ पर हो जाएगा डी टी, ठीक। अब देखिए यहाँ पर क्या हो जाएगा, y का पावर माइनस का साइन यक्स हो जाएगा, बराबर में क्या हो जाएगा, माइनस का t e की पावर माइनस का t, ठीक। अब देखिए यहाँ पर e की पावर t का अब जब यहाँ पर समाकलन करेंगे तो कितना हो जाएगा, e की पावर देखिए माइनस में हो जाएगा, क्योंकि दोबारा जब इसका करेंगे तो ये माइनस में हो जाएगा, ये हो जाएगा e की पावर t, ठीक। तो इस तरह से आपको इसको समाकलन कर देना है, ठीक। प्लस में सी कांस्टेंट जोड़ दीजिए, ठीक। अब यहाँ पर क्या हो जाएगा, अब यहाँ पर जहाँ पर t हो उसके स्थान पर साइन लिख दीजिए। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, y का पावर e की पावर माइनस साइन यक्स बराबर में इसके स्थान पर माइनस साइन t के स्थान पर साइन एक्स लिखना है। यहाँ पर हो जाएगा माइनस का साइन यक्स माइनस का e की पावर साइन यक्स प्लस में c हो जाएगा, ठीक। अब देखिए यहाँ पर जो e की पावर साइन एक्स है सिर्फ इतना, इसको इधर भेज दीजिए तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा सिर्फ यहाँ पर y बचेगा, ठीक। तो यहाँ पर ये हो जाएगा, देखिए गुणा में है, इधर आ जाएगा भाग में, तो ये हो जाएगा माइनस का साइन यक्स, उसके बाद e की पावर माइनस साइन यक्स ये लिखा हुआ है, बटे में क्या हो जाएगा e की पावर माइनस का साइन यक्स, उसके बाद इस तरह इसमें भी हो जाएगा यानी e की पावर माइनस साइन यक्स बटा e की power minus sine x plus में c बटा e की पावर माइनस साइन यक्स हो जाएगा, ठीक। अब देखिए e की पावर माइनस साइन एक्स से ये कट जाएगा, इससे ये कट जाएगा, तो यहाँ पर क्या बचेगा, y बराबर हो जाएगा माइनस का साइन यक्स हो जाएगा, माइनस का एक हो जाएगा, प्लस का सी। उसके बाद देखिए ये देखिए माइनस में है, ऊपर चला जाएगा तो प्लस में हो जाएगा, तो ई की पावर साइन यक्स हो जाएगा। यानी यहाँ पर देखिए दोनों में माइनस कामा ले लीजिए तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, y बराबर ये हो जाएगा माइनस का साइन यक्स प्लस में एक प्लस में सी ई की पावर साइन यक्स। ठीक, आप चाहे तो इतना छोड़ दीजिए, आपका आंसर हो गया। अगर आप इसको और अच्छे से लिखना चाहो तो आप ऐसे लिख सकते हो, ये प्लस में इसको आगे कर दीजिए तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, ई की पावर साइन यक्स हो जाएगा। ये देखिए माइनस है तो यहाँ पर माइनस लिख दीजिए, वन प्लस साइन यक्स। ठीक, तो ये आपका आंसर हो जाएगा। तो इस तरह से आपको इसको सॉल्व करना था। I hope friends आप लोगों को ये सवाल समझ में आ गया होगा। अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो, तो तुरंत वीडियो को लाइक कर दीजिए, और जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि यहाँ पर डेली इसी तरह के एजुकेशनल वीडियो मिलते रहते हैं। So thanks for watching and see you again in next video.